Tula Rashi वालों का आने वाला तीन दिन यानी कि 27 मार्च, 28 मार्च एवं 29 मार्च का दिन कैसा बीतेगा। लेकिन मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं 27 मार्च एवं 28 मार्च के पंचांग के बारे में। सबसे पहले 27 मार्च, तिथि है चतुर्दशी, नक्षत्र है पूर्वा फाल्गुनी, पक्ष है शुक्ल पक्ष, दिन है शनिवार। आज के दिन सूर्य उदय का समय है छः बज के सत्रह मिनट में, सूर्य अस्त का समय है छः बज के छत्तीस मिनट में। ऋतु है वसंत। आज का दिन काल है बारह घंटे अठारह मिनट बाईस सेकंड का। महीना है फाल्गुन। आज के दिन शुभ समय शुरू होता है बारह बज के दो मिनट पीएम से बारह बज के पचास मिनट पीएम तक। अशुभ काल शुरू होता है छः बज के बीस मिनट एएम से सात बज के छप्पन मिनट एएम तक। राहु काल शुरू होता है नौ बज के बाईस मिनट एएम से दस बज के चौवन मिनट एएम तक। दिशाशूल है पूरब दिशा की ओर। इसके बाद है 28 मार्च 2021 का पंचांग। 28 मार्च तिथि है पूर्णिमा, नक्षत्र है उत्तरा फाल्गुनी, दिन है रविवार। मित्रों, आज के दिन सूर्य उदय का समय है छः बज के सोलह मिनट में, सूर्य अस्त का समय है छः बज के छत्तीस मिनट में। आज का दिन काल है बारह घंटे बीस मिनट पाँच सेकंड का। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए शुभ समय शुरू होता है ग्यारह बज के पचपन मिनट पीएम से बारह बज के पचपन मिनट पीएम तक। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए अशुभ समय शुरू होता है चार बज के संतावन मिनट पीएम से पाँच बज के पचास मिनट पीएम तक। राहु काल शुरू होता है पाँच बज के चार मिनट पीएम से छः बज के छत्तीस मिनट पीएम तक। दिशाशूल है पश्चिम दिशा की ओर।
तो मित्रों, ये था आपके आने वाले दो दिनों का पंचांग। तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनते रहें। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं कि आने वाले तीन दिनों में आपका सेहत, आपका स्वास्थ्य कैसा होगा। मित्रों, सेहत के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य से बहुत ज़्यादा नीचे है। मित्रों, आने वाले समय में जिस काम को करने से आपको खुशी मिले, जिस काम को करने से आपको मानसिक शांति मिले, आप वही काम करें, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो आने वाले समय में आपके सेहत के मामलों में कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या नहीं होगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके धन संपत्ति, आपके आर्थिक जीवन की बात करें तो पैसों के दृष्टिकोण से आपका आने वाला समय सामान्य तौर पे बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय से पहले यदि आपका पैसा कहीं रुक गया था, कहीं फंस गया था, तो आने वाले समय में अपने रुके हुए धन को प्राप्त करने का प्रयास आपको करना चाहिए, क्योंकि इस काम को करने में आपके समय का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक नौकरी करते हों, जॉब करते हों, तो आने वाले समय में आपके नौकरी के क्षेत्र में आपके बॉस या आपके सीनियर के द्वारा आपको जो भी काम दिया जाए, आपको जो भी टास्क दिया जाए, तो उस काम को मेहनत, ईमानदारी एवं एकाग्रता के साथ आपको पूरा करना चाहिए, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके नौकरी के क्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली रंग है सिल्वर एवं सफ़ेद। आपके लिए भाग्यशाली अंक है दो यानी कि टू। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको हनुमान जी, बजरंग बली की पूजा करनी चाहिए। अपने पूजा पाठ से हनुमान जी को आपको खुश करना चाहिए। अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो मित्रों, आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे जय हनुमान कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।